हेलो दोस्तों, good morning and welcome to StudyIQ. I hope आप लोगों को मेरी ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही होगी। तो एक बार जल्दी से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं मुझे बता देंगे कि सर ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही कि नहीं। तो आज इस Rewind Series में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे 2023 में लिखी गई इंपॉर्टेंट किताबें और उनसे लेखक कौन-कौन से पूछे जा सकते हैं, वो सब हम यहाँ पे देखेंगे। मतलब एक रिवीजन है और एक क्विक रिवीजन के तौर पे हम इसको देख रहे हैं और पूरे साल भर के जितने भी इंपॉर्टेंट हमारे book and authors है वो डिस्कस किए जाएँगे इस पूरे सेशन में। तो जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं एक बार फिर से मुझे बता देंगे कि सर ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है कि नहीं, ताकि सेशन जब आप तक पहुँचे तो बिल्कुल शुद्ध आवाज में और बढ़िया तरीके से जाए। <clears throat> ठीक है, तो सभी लोग बोल रहे हैं सर ऑडियो वीडियो एकदम बढ़िया जा रहा है और ठीक है कि हाँ, चलिए तो शुरुआत करते हैं आज की हम important books and author जो साल में लिखी गई, लेकिन नया साल आने वाला है और इस नए साल में जैसा आप सभी को पता है कि अब हमारे अलग-अलग एग्जाम्स के नोटिफिकेशन आ रहे हैं। तो उड़ीसा पीसीएस का नोटिफिकेशन कल हमारे रिलीज हुआ, यूपी पीसीएस का आने वाला है। तो आप इन सभी पीसीएस एग्जाम की 2024 में तैयारी कर सकते हैं घर बैठे-बैठे हमारे इन लाइव फाउंडेशन, फाउंडेशन बैचेस से। ये जो लाइव फाउंडेशन बैचेस हैं इनमें लाइव क्लासेस तो मिलेंगी मिलेंगी, साथ ही साथ आपको यहाँ पर मिलेंगे मॉक टेस्ट, हमारे क्लास के नोट्स और बहुत कुछ। तो आपको ये पूरी तरीके से संपूर्ण प्रिपरेशन के लिए बनाया गया है। और सबसे इंपॉर्टेंट, 5 तारीख से शुरू हुए बैचेस में हम 2 तारीख तक आपको न्यू ईयर का डिस्काउंट दे रहे हैं अपने कूपन कोड में। आप पीसी लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करके हमारे इन बैचेस में सबसे ज्यादा लाभ उठा सकते हैं। तो ये याद रखिए 2 तारीख के बाद ये कीमतें बढ़ जाएँगी, तो न्यू ईयर सेल का फायदा उठाइए और जुड़ जाइए हमारे इन बैचेस में। याद रखिए क्या-क्या मिल रहा है यहाँ पे आपको, लाइव क्लासेस के साथ साथ मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट के साथ साथ आपको यहाँ पर मिलेंगे हमारे क्लास के नोट्स और भी बहुत कुछ है जो आपको पूरी तैयारी के लिए बनाया गया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की और सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट भी है इस बार के बुकर प्राइज से संबंधित। तो बुकर प्राइज इस बार का किसको दिया गया है? तो पाउल लिंच, जो कि हमारे बुकर प्राइज के विजेता है, प्रोफेट सॉन्ग बुक लिखने के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। आयरलैंड के रहने वाले हैं और इन्होंने जो प्रोफेट सॉन्ग है इस किताब को लिखा और इसके लिए इनको बुकर प्राइज दिया गया है। याद रखिएगा हमारे जो टॉम ऑफ सैंड थी 2022 में आप देखे थे, इसको इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया था। तो इंटरनेशनल बुकर प्राइज हमारा अलग होता है और बुकर प्राइज ये अलग है। तो पॉल लिंच को दिया गया है, आयरलैंड के रहने वाले हैं और प्रोफेट सॉन्ग नाम की नॉवेल इनकी लिखी गई है, काफी महत्वपूर्ण है।
नेक्स्ट किताब आते हैं breaking the mould. Breaking the mould reimagining the India's economy in future, है ना। तो इस किताब के लेखक है हमारे रघुराम राजन एंड रोहित लांबा। तो रघुराम राजन ये हमारे पूर्व आरबीआई गवर्नर है जिन्होंने इस किताब को लिखी है और रोहित लांबा ने भी इस बुक को लिखा है। तो ये हमारे इंडियन जो इकोनॉमी है इसको लेकर के यहाँ पे प्रोस्पेक्ट बताए गए हैं। किताब का नाम है ब्रेकिंग द मोल्ड। तो इस किताब बहुत इंपॉर्टेंट जाती है, ब्रेकिंग द मोल्ड फिर से आपके लिए इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है यहाँ पर हमारे एक बुक लिखी गई है पंडित मदन मोहन मालवीय के, जो भी आ, हमारे जिनके जो भी उन्होंने काम किए उन सभी को लेकर के इस किताब को लिखा गया है और 25 दिसंबर को इसको नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है। याद रखिएगा ये अंग्रेजी और हिंदी दोनों में अवेलेबल है। ये लगभग 4000 पृष्ठों में फैले हुए खंड देश के विभिन्न विभिन्न कोनों में मदन मोहली मदन मोहन मालवीय जी के जो भाषण है और उनके कार्य है उनको देख पाएंगे। नए भारत का सामवेद बहुत इंपॉर्टेंट है। नए भारत का सामवेद ये मोदी जी के जो भाषण है, है ना, जो उन्होंने भारत के संविधान पर जिस तरीके से अपनी विचार अलग-अलग भाषणों में यहां पर बोले हैं, उन सभी का कंक्लूजन है ये नए भारत का सामवेद। इसकी जो लॉन्चिंग है वो पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने की है। तो याद रखिए ये नरेंद्र मोदी जी के प्रभावशाली भा-, प्रभाव जो भाषण है उन पे प्रकाश डाल रहा है। किताब का नाम है नए भारत का सामवेद, नरेंद्र मोदी जी के भाषण है। इसका इनॉग्रेशन पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किया है। अगला है ट्विंकल खन्ना के द्वारा किताब को लॉन्च किया गया जिसका नाम है वेलकम टू पैराडाइज, है ना। तो ये हमारे ट्विंकल खन्ना आजकल बुक्स लिख रही हैं, पिछले साल भी इनकी किताब थी। तो वेलकम टू पैराडाइज किताब को ट्विंकल खन्ना ने मुंबई के ताज लैंड्स एंड, अ, में इसको लॉन्च किया है और ये काफी महत्वपूर्ण है, है ना। तो ताज लैंड्स में इस किताब को लॉन्च किया गया है और इस किताब में प्रेम विवाह, अकेलेपन से जूझ रही महिलाओं की जो जीवन है उसको लेकर के ये बुक लिखी है। नाम क्या है? वेलकम टू द पैराडाइज. अगला यहां पर देखते हैं प्रणव माय फादर, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है। प्रणब मुखर्जी या प्रणव दा जो हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति भी हैं उनके ऊपर लिखी गई किताब है A Daughter's Remembers Pranab My Father. तो प्रणव माय फादर बुक लिखा है उनकी बेटी ने, जिनका नाम आप सभी लोग यहां पर देख पाएंगे, हाँ, शर्मिष्ठा जो इनकी बेटी है, और प्रणब मुखर्जी के ऊपर जिस तरीके के रिश्ते थे, जो उनके जीवन की यादें हैं, उनको शर्मिष्ठा ने इस किताब में लिखा हुआ है। तो प्रणब मुखर्जी के ऊपर लिखी गई किताब है प्रणव माय फादर, किसके द्वारा? शर्मिष्ठा जी के द्वारा लिखी गई किताब है जो उनकी बेटी है।
डॉक्टर हेमा जोशी की किताब है दो पलकों की छांव में। दो पलकों की छांव में यह भी बुक बहुत इंपॉर्टेंट है और यहां से आपको याद रखना है, हमारे पूछा जा सकता है। तो ये प्रणव जोशी जी के द्वारा इस किताब को आप देखेंगे हमारे शुरू किया गया है और इसको लिखा, मतलब इसका इनॉग्रेशन शुरुआत है वो हमारे किसने, प्रसून जोशी जी ने की है और इसको लिखा है हेमा जोशी। तो हेमा जोशी जी की किताब है दो पलकों की छांव में, काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट आपकी हो जाती है। अगला फिर से है, हमारे नरेंद्र मोदी जी ने तीन किताबों को रिलीज किया है। वो तीन किताबें कौन-कौन सी हैं और ये तीनों किताबों में लेखक अगर आप देखेंगे राम भद्राचार्य महाराज से संबंधित ये किताबें हैं। तो ये हमारे नरेंद्र मोदी जी ने तीन पुस्तकों का विमोचन किया जो हिंदू धर्म और उसकी समृद्ध परंपराओं को बारे में बताती हैं। यहां पर ये हमारे जो किताबें हैं वो अष्टाध्यायी भाष्य है, रामानंदाचार्य चरितम है और हमारे भगवान श्री कृष्ण की राष्ट्र लीला है। तो अष्टाध्यायी भाष्य, रामानंदाचार्य चरितम और उसके बाद से भगवान श्री कृष्ण की रास लीला, ये तीन किताबें हैं जो यहां पर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट की गई। इन किताबों में हम देखेंगे तो हिंदू धर्म को किस तरीके से सांस्कृतिक और धार्मिक विरासतों को आगे लेके जाना है, इसको लेकर के किताब लिखी गई है और काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। रिटन बाय राम भद्राचार्य महाराज। तो हिंदू धर्म से संबंधित ये किताबें हैं जो आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। चलिए अगला देख लेते हैं यहाँ पे रिवर्स स्विंग। रिवर्स स्विंग किताब ये हमारे आपके सामने है और ये रिवर्स स्विंग किताब किस पर आधारित है तो देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे भारत के पेट्रोलियम एवं गैस मंत्री जिनका नाम है हरदीप पुरी, उन्होंने इस बुक का इनॉग्रेशन किया। ये देखिए हमारे कैबिनेट मिनिस्टर है हरदीप पुरी जी, उन्होंने इस बुक का इनॉग्रेशन किया है। किताब का नाम है हमारे द रिवर्स स्विंग और ये अशोक टंडन जी के द्वारा लिखी गई किताब है। अशोक टंडन जी ने ये रिवर्स स्विंग नाम की किताब लिखी है, याद रखिए अशोक टंडन जी के द्वारा लिखी गई किताब है। तो कोलिज्म टू कोऑपरेशन, कोलिज्म जिस तरीके से हुआ और उस तरीके से हमारे कोऑपरेशन, ये हमारे इसका टैगलाइन है इस किताब का जिसमें यहाँ पर लिखा गया है, तो काफी इंपॉर्टेंट है ये भी हमारे। अब आप शायद इनको जानते होंगे, विवेक अग्निहोत्री हैं और इनकी किताब का नाम है the book of life my dance with the Buddha for success. The book of life ये किसकी किताब है? तो ये किताब है विवेक अग्निहोत्री जी की, वही जिन्होंने कश्मीर फाइल्स बनाई है और काफी महत्वपूर्ण आती है। तो लखनऊ में से इस किताब को लॉन्च किया गया है, the book of my life my dance with the Buddha for success. ये एक medical drama film the vaccine of war का भी निर्देशन करेंगे और इस किताब को भी इन्होंने लिखा हुआ है जो इनकी बायोग्राफी है, ठीक है।
तो काफी महत्वपूर्ण है, जिस किताब पर फिल्म आधारित है, मतलब ये वाली बात कर रहे हैं द वैक्सीन वॉर, ये वैक्सीन वॉर अभी हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे, जिसकी ये अभी डायरेक्शन कर रहे हैं, वो किताब के लेखक है कौन, तो उनका नाम है बलराम भार्गव। तो बलराम भार्गव इस किताब के लेखक है। भार्गव की पुस्तक हमारे going viral making of Covaxin ये भी है, लेकिन जिस पर फिल्म बन रही है वो है द वैक्सीन वॉर, जो भार्गव दास ने लिखी है और उसको फिल्म बना रहे हैं विवेक अग्निहोत्री। और विवेक अग्निहोत्री जी की जो हमारे बायोग्राफी है उसका नाम है the book of my life. तो ये सारी इंपॉर्टेंट है, सारे आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट है पीपल्स जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी की इस बार अध्यक्षता भारत में की गई, सभी को पता है। और एक किताब यहां पर या ई बुक इसको बोलेंगे जिसका नाम है पीपल्स जी ट्वेंटी। तो जी ट्वेंटी के कार्यक्रम कहां कहां पे होंगे, किस तरीके से उसको ऑर्गेनाइज कराया जाएगा, इसको गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था। और हमारे जो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सेक्रेटरी हैं अपूर्व चंद्रा, उन्होंने इस किताब को लॉन्च किया था। नाम था पीपल्स जी ट्वेंटी। ये एक ई बुक है, मतलब ये कोई फिजिकल किताब नहीं थी, ये आपके क्या है, ई बुक थी। नेक्स्ट आप आ जाता है the book fire on the Ganga life among the dead in Banaras. तो यहां पे अगर आप देखेंगे किताब को हमारे राधिका अयंगार ने लिखा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट किताब है फायर ऑन गंगा। तो फायर ऑन गंगा किताब राधिका अयंगार के द्वारा लिखी गई किताब है। और जिस तरीके से आप सभी जानते हैं कि काशी का जो मरण है वो बड़ा फेमस होता है, उसी पर आधारित ये किताब है। तो फायर ऑन गंगा राधिका अयंगार की किताब बड़ी फेमस है, है ना। <clears throat> पिच साइड, पिच साइड मतलब ये एक हमारे जो पूर्व भारत के साथ जुड़े हुए हमारे एक अमित माथुर जी हैं, ये हमारे भारतीय टीम के कई बार मैनेजर की काम कर चुके हैं। तो इन्होंने अपने जीवन में जो भी इंडियन क्रिकेट का अनुभव किया उसको इस बुक में पिरोया है। नाम है pitch side my life in a Indian cricket, my life in a Indian cricket. तो काफी महत्वपूर्ण है ये किताब है अमृत माथुर की। नेक्स्ट हमारी बुक आ जाती है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जो कि एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर है, इन्होंने let's let's move forward, let let's move forward नाम की बुक जो है इसको लॉन्च किया है, जो कि एनसीईआरटी ने यूनेस्को की मदद से, यूनेस्को और एनसीईआरटी इन दोनों की मदद से इस किताब को बनाया गया और इसको लॉन्च किया जा रहा है किसके द्वारा, धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा। तो वापस से बहुत इंपॉर्टेंट है लेट्स मूव फॉरवर्ड ये किताब का नाम है। ये दिल्ली के कौशल भवन में एक समारोह में लॉन्च किया गया है। यहाँ पे बच्चों के स्वास्थ्य और समग्र विकास को लेकर के किताब है। तो ये स्कूली शिक्षा और साक्षरता के ऊपर डिपेंड है। तो लेट्स मूव फॉरवर्ड किसने लॉन्च की, ये हमारे धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च की है। किसकी मदद से इस किताब को बनाया गया है, तो एनसीईआरटी और यूनेस्को की मदद से इस किताब को बनाया गया है।
तो अभी हाल में हमारे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट किताब हैं उनको यहाँ पर देख लेते, जो हम बता रहे वो तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ में यही। तो इरफान खान जो कि बड़े ही हमारे बहुत ही उम्दा कलाकार थे, उनकी मूवी के ऊपर एक, उनके जीवन के ऊपर एक किताब लिखी गई जिसका नाम है Irfan Khan a life of movies. ये शुभ्रा गुप्ता ने इस किताब को लिखा हुआ है। क्या नाम है? शुभ्रा गुप्ता। तो बहुत इंपॉर्टेंट किताब है इरफान खान की। The world a family history, the world family history इस किताब को लिखा हुआ है ब्रिटिश हिस्टोरियन साइमन सेबाग ने। तो ब्रिटिश हिस्टोरियन है साइमन सेबाग, उनके द्वारा लिखा गया है the world a family history. Breaking the barriers, ये किताब अगर आप देखेंगे तो हमारे the story of Dalit chief secretary, ये किसने लिखा है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रेकिंग द बैरियर्स, ये काकी माधव राव ने लिखा हुआ है। तो काकी माधव राव के द्वारा लिखी गई है ब्रेकिंग द बैरियर्स। बहुत इंपॉर्टेंट किताब है Ambedkar a life. Ambedkar a life जो बुक है ये अगर आप देखेंगे तो शशि थरूर के द्वारा लिखी गई किताब है। शशि थरूर ने इस किताब को लिखा हुआ है जिसका नाम है Ambedkar a life. Human anatomy, human anatomy की अगर बात करेंगे तो डॉक्टर अश्विनी कुमार द्विवेदी, तो डॉक्टर अश्विनी कुमार द्विवेदी के द्वारा बुक लिखी गई है ह्यूमन एनाटॉमी, फिर से इंपॉर्टेंट है। अश्विनी कुमार द्विवेदी ये हमारे ह्यूमन एनाटॉमी को लिखी है। उसके बाद से द रिवोल्यूशनरीज, द रिवोल्यूशनरीज नाम की जो किताब है ये संजीव सान्याल के द्वारा लिखी गई है। यहां पर the other story of how India won its freedom, तो ये हमारे अनसंग जो वॉरियर्स हैं उनको लेकर के लिखी गई किताब है, वापस से बड़ी इंपॉर्टेंट। यहां पे आ जाता है उसके बाद से हमारे हेमंत बिस्वा शर्मा, याद रखिए हेमंत बिस्वा शर्मा ये किताब को लिखे, ये किताब यहां होनी चाहिए थी और ये यहां होना चाहिए, खैर कोई बात नहीं। तो हेमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा लिखी गई किताब है मुख्यमंत्री डायरी। मुख्यमंत्री डायरी जो है ये हेमंत शर्मा बिस्वा के द्वारा लिखी गई किताब है जो असम के हमारे सीएम है, असम के सीएम है। देन उसके बाद से अगर आप देखेंगे आ, हाँ नजान साखी, अनजान साखी या हमारे नजान साखी जो है ये किताब लिखी गई है के अब्दुल गफ्फार के द्वारा। तो के अब्दुल गफ्फार की है ये नजान साखी, है ना, नजान साक्षी ये किताब गफ्फार साहब ने लिखी है। Roller coaster affair and banking ये हमारे तमल बंदोपाध्याय के द्वारा लिखी गई है। Roller coaster ride affair with banking ये हमारे बैंकिंग के ऊपर लिखी गई किताब है और ये तमाल बंदोपाध्याय ने लिखी है। स्पेयर ये किताब हमारे यूपी पीसीएस में पूछी गई थी। स्पेयर जो बुक है ये किसके ऊपर आधारित है? तो यूपी पीसीएस के ऊपर पूछी गई किताब है, जे आर मॉर्गन ने लिखी है और ये हमारे प्रिंस हैरी के ऊपर किस तरीके से उनका जीवन रहा है उसको लेकर के स्पेयर लिखी गई है। तो ये हमारे अगर देखेंगे तो मार्च तक की इंपॉर्टेंट बुक्स है जो आपके सामने। चलिए आगे और इंपॉर्टेंट बुक्स की बात करते हैं। नेक्स्ट है how prime minister decides. Neerja Chaturvedi आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है और ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है हाउ प्राइम मिनिस्टर डिसाइड। तो हमारे जितने भी पूर्व प्रधानमंत्री हुए, जितने भी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हुए हैं उनके डिसीजन, चाहे वो हमारे इंदिरा गांधी हो, अटल बिहारी वाजपेयी हो, तो उनके जो डिसीजन है उसको लेकर के ये बुक को लिखा गया है, जिसका नाम है हाउ प्राइम मिनिस्टर डिसाइड। और इस किताब को नीरजा चौधरी के द्वारा लिखा गया है, काफी महत्वपूर्ण है। ये हमारे देश के जो ऐतिहासिक निर्णय है छह जो प्रधानमंत्रियों के द्वारा लिए गए उसके ऊपर है। फिर से बहुत इंपॉर्टेंट है drunk on love, drunk on love book बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किताब को लिखा है ड्रंक ऑन लव विपुल राखी ने। तो विपुल राखी के द्वारा लिखी गई ये किताब है the life vision and song of Kabir. तो कबीर के जो दोहे हैं, जिस तरीके से कबीर ने अपने दोहों को अलग-अलग तरीके से पिरोआ है, उसको लेकर के ड्रंक ऑन लव किताब को लिखा है विपुल राखी ने, और ये काफी इंपॉर्टेंट जाती है। ठीक है, तो drunk on love, the life vision and song of Kabir. Monsoon season, जब देश में बारिश हो रही थी तो उस समय एक किताब भी आई जिसका नाम था मानसून, और ये है अभय के। तो मानसून, और इसको हम लोग बोलते हैं the poem of love and longing, इस किताब को लिखा है अभय के ने। तो अभय के के द्वारा ये लिखी गई किताब है, बहुत इंपॉर्टेंट है द मानसून. अब उसके बाद से अगर हम यहाँ पे देखेंगे आती है कारगिल। कारगिल एक यात्री की जुबानी, कारगिल एक यात्री की जुबानी, ये भी बुक बहुत इंपॉर्टेंट है। कारगिल आप सभी लोग जानते हैं कि एक युद्ध है जिसके पीछे हमने बहुत सारे जवानों को खोया और बहुत इंपॉर्टेंट ये हमारे लिए युद्ध था। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये बुक को हमारे लिखा गया है किसके द्वारा, अजय भट्ट। अजय भट्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब ऑफ इंडिया में इसको हमारे विमोचन किया। ये हमारे कारगिल युद्ध पे जो शहीद जवान है उनके ऊपर लिखी गई किताब है और याद रखिए काफी महत्वपूर्ण है। हमारे अजय भट्ट के द्वारा इसको रिलीज किया गया था, कारगिल एक यात्री की जुबानी। ठीक है, तो काफी महत्वपूर्ण बुक है, याद रखिएगा, यह हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की मेमोरीज नेवर डाई। तब मेमोरीज नेवर डाई ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की बुक है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हमारे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की किताब को हमारे लॉन्च किया गया है, कहां से, तो अमित शाह ने इसको रामेश्वरम से लॉन्च किया गया है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जो किए हुए कार्य हैं उसको यहां पर लिखा है <coughs> डॉक्टर नजेमा मैक्रियार ने। तो नजेमा मैक्रियार जो एपीजे अब्दुल कलाम की भतीजी हैं उनके द्वारा इस किताब को यहां पर हमारे लिखा गया। तो काफी महत्वपूर्ण है और ये इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। और उनके जो प्रतिष्ठित विश्वास पात्र दोस्त थे जिनका नाम था डॉक्टर वाई एस राजन, तो डॉक्टर वाई एस राजन ने इसको तमिल में लिखा और उसके बाद से इसको ट्रांसलेट किया है उनकी भतीजी ने, है ना, जिनका नाम आप यहां पर देख पाएंगे।
हाँ, निजमा। तो निजमा मैक्यार ने इनको अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया, उनके दोस्त ने इनको तमिल में लिखा था जिनका नाम था वाई एस राजन। तो ये वाई एस राजन की बुक है जिनको उनकी भतीजी ने ट्रांस, ट्रांसलेट किया है किसमें, इंग्लिश में। चलिए, तो APJ Abdul Kalam memories doctor Y S Rajan की किताब के बाद अगली किताब कौन सी आती है? As the wheels turns. As the wheels turns, तो ये किताब लिखी है हमारे as the wheels turns written by Ranjit Pratap, managing director of Ralia group. तो वेंकैया नायडू जी जो हमारे देश के पूर्व उपराष्ट्रपति हैं, ये किताब को रिवील किए और इस किताब के लेखक है रंजीत प्रताप। तो रंजीत प्रताप के द्वारा ये लिखी गई किताब है और इसको रिवील किया है किसने? वेंकैया नायडू ने। तो वेंकैया नायडू ने इसको रिवील किया है। नेक्स्ट यहां पे बुक आ जाती है कृष्णा। कृष्णा बुक की अगर हम बात करते हैं, ये हमारे सेवेंथ स्टेट है जो मलयालम में ट्रांसलेट की गई है कृष्णा को, द सेवेंथ स्टेट यहां पे आप देख पाएंगे। तो कृष्णा ये हमारे केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान के द्वारा इसका इनोग्रेट किया गया है और इसको लिखा है किसने? तो इसको लिखा है देवाशीष चटर्जी ने। तो देवाशीष चटर्जी के द्वारा इस किताब को लिखा गया है और इस किताब को लेखक जो है वो है हमारे देवाशीष चटर्जी और इसका नाम है कृष्णा द हमारे seventh sense, the seventh sense नाम की ये बुक है जिसको हमारे केरल से इनोग्रेट किया गया। एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक आ जाती है टीएन सेशन के द्वारा लिखी गई through the broken glass. Through the broken glass ये एक ऑटोबायोग्राफी है हमारे देश के पूर्व चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। तो पूर्व इलेक्शन कमिश्नर थे टीएन सेशन, उनके द्वारा इस बुक को लिखा गया है जो हमारे देश में नब्बे से लेकर पंचानवे तक इलेक्शन कमिश्नर रहे। उन्होंने जो जो चीजें भारत में देखी उसको उन्होंने इस बुक को लिखा हुआ है, है ना। 2019 में उनके निधन के चार साल के बाद ये बुक को प्रकाशित किया गया है और बुक का नाम है through the broken glass. TN Seshan की किताब है जो कि हमारे देश के पूर्व चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं। अगली आ जाती है India rising memory of scientist. India rising ये किताब का नाम है, मेमोरी ऑफ साइंटिस्ट। ये किताब आप देख पा रहे होंगे, ये हमारे ऑथर इसके है कौन, तो याद रखिएगा आर चिदम्बरम एवं सुरेश गंगोत्रा के द्वारा लिखी गई किताब है, है ना। ये हमारे जो वैज्ञानिक थे डॉक्टर आर चिदम्बरम, उनके जीवन पर प्रकाश डाल रही है। तो आर चिदम्बरम और सुरेश गंगोत्रा ने इस किताब को लिखा हुआ है। जिस तरीके से उन्होंने 2018 तक मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार के तौर पे काम किया, उन सारी बातों को इस किताब में आप देख पाएंगे। अब देखिए वापस से हमारे कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। Braving a viral storm, India's Covid vaccine story, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। Braving a viral storm, India's Covid 19 vaccine story, ये आशीष चंद्रोकर और सूरज सुधीर के द्वारा लिखी गई किताब है। देन उसके बाद से आते हैं जादूनामा। जादूनामा अगर किताब देखेंगे वापस इंपॉर्टेंट है, जावेद अख्तर और अरविंद मडलोई की किताब है। तो जावेद अख्तर और अरविंद मडलोई के द्वारा लिखी गई किताब है।
Comes come let's run, comes let's run ये किताब हमारे एम एस सुब्रमण्यम के द्वारा लिखी गई किताब है, come let's run M Subramaniam. Then उसके बाद से India's knowledge supremacy the new dawn, ये हमारे डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस के द्वारा लिखी गई किताब है। Coaching beyond my days with the Indian cricketer, ठीक है, इंडियन क्रिकेट टीम, तो कोचिंग बियॉन्ड ये कौशिक और रामकृष्णा श्रीधर के द्वारा लिखी गई किताब है। नाम क्या है? Coaching beyond. The poverty of political economy, how economy abandoned the poor, ये बुक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मेघनाथ देसाई के द्वारा लिखी गई किताब है। यहां पर याद रखना, पॉवर्टी ऑफ पॉलिटिकल, हमारे political how economy abandoned the poor, Meghnad Desai के द्वारा लिखी गई किताब है। द लास्ट हीरोज, ये हमारे जो किताब है वो हमारे पी साईनाथ के द्वारा लिखी गई किताब है, the last heroes. The best of Satyajit Ray, ये सत्यजीत रे के द्वारा लिखी किताब है। Victory city, victory city Salman Rushdie के द्वारा लिखी गई किताब है। Modi shaping a global order in flux, ये जेपी नड्डा ने लिखी है, है ना, shaping a global order in flux JP Nadda ने लिखी है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय, हमारे बुक जो का नाम देखेंगे तो आर एन रवि के द्वारा लिखी गई किताब है। और India's vaccine growth Sajjan Singh Deo के द्वारा लिखी गई किताब है। India's vaccine growth story Sajjan Singh Deo के द्वारा लिखी गई किताब है। तो सारी की सारी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो आप यहां पर देख रहे हैं, ये हमारे मार्च से अगर आप देखेंगे तो जून तक ये लिखी गई थी। तो आगे चलते नेक्स्ट बुक आती है वाजपेयी। वाजपेयी जो है ये अभिषेक चौधरी के द्वारा लिखी गई किताब है। वाजपेयी यहां पर आप देखेंगे अटल बिहारी वाजपेयी की ये कहानी है और ये अभय चौधरी के द्वारा लिखी गई किताब है वाजपेयी। नेक्स्ट अगर आप देखेंगे तो ये हमारी बुक का नाम है, हाँ, तो नेशनल अवार्ड विनिंग विनर है राइटर जिनका नाम है विनोद मनखारा। विनोद मनकारा की किताब प्रिज्म, प्रिज्म जो है ये अभी आई, जो कि हमारे श्री हरिकोटा में जिस तरीके से रॉकेट लॉन्च पैड जारी किया गया उसको लेकर के किताब लिखी गई है, नाम है प्रिज्म। प्रिज्म के लेखक कौन है? विनोद मनकारा। विनोद मनकारा के द्वारा लिखी गई किताब है, याद रखिएगा प्रिज्म। नेक्स्ट हमारे सामने आते हैं the Gita of children's and हमारे योग सूत्रा। योग सूत्रा जुलाई के महीने में आई किताब थी। ये चिल्ड्रंस में योगा का किस तरीके से हमारे होना चाहिए, किस तरीके से योगा के ऊपर काम होना चाहिए, तो उसको लेकर के इन्होंने एक कॉमिक टाइप की और चिल्ड्रंस के लिए बुक लिखी है, नाम है रूपा पाई। तो रूपा पाई ने योगा सूत्र बुक को लिखा है, 27 जून को यह पब्लिश हुई है। इसी तरीके से रूपा पाई की the Gita for the children, ये भी इनकी किताब बड़ी फेमस रही है। तो योगा सूत्र फॉर चिल्ड्रन रूपा पाई की बुक है।
इंडियाज फाइनेंस मिनिस्टर्स, जैसे अभी हमने देखा था how prime minister decide, Neerja Chaudhary की थी, उसी तरीके से India's prime minister finance ministers मतलब जो वित्त मंत्री हैं उनके बारे में ये किताब है सैंतालीस से सतहत्तर के बीच में, और ये ए के हमारे भट्टाचार्य के द्वारा लिखी गई किताब है। ए के भट्टाचार्य ने इंडियाज फाइन, फाइन, फाइनेंस मिनिस्टर्स के ऊपर किताब लिखी है। चलिए अगला यहाँ पे क्वेश्चन कौन सा है, the master residential real estate, है ना, अश्विंदर आर सिंह। अश्विंदर आर सिंह ने मास्टर रेजिडेंशियल रियल एस्टेट ये किताब को लिखा हुआ है और किस तरीके से रियल एस्टेट मार्केट अभी हमारे ग्रो कर रहा है उसको लेकर के इस किताब को हमारे डिजाइन किया गया है। तो यहां पर आप देखेंगे सही जवाब हो जाएगा अश्विंदर आर सिंह। नेक्स्ट बुक आ जाती है new graphic novel Ajay to Yogi Adityanath. Ajay to Yogi Adityanath मतलब अजय जो हमारे नाम था असली योगी आदित्यनाथ का, और वो किस तरीके से योगी बने उनकी जीवन गाथा को दिखाया गया है। और इस किताब को लिखा है किसने, इस किताब को हमारे शांतनु गुप्ता के द्वारा लिखा गया। तो शांतनु गुप्ता ने इस किताब को लिखा हुआ है और ये उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों में यहाँ पे इसको किताब को लॉन्च किया गया। तो ये अजय टू योगी आदित्यनाथ शांतनु गुप्ता किताब है। कथकली डांस थिएटर, तो कथकली केरला का डांस है और इस डांस की खूबियों को के के गोपाल कृष्णन ने यहां पर इस किताब में लिखा है। तो के के गोपाल कृष्णन के द्वारा लिखी गई किताब है ये, कथकली डांस के किस तरीके से प्रादुर्भाव हुआ उसको लेकर के किताब है। <laughs> नेक्स्ट अब हमारी किताब आती है as God as my word, K M Chandrasekhar की बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है 2023 की, as good as my word, as good as my word, K M Chandrasekhar. Then उसके बाद से पागल खाना, जिसको व्यास सम्मान भी मिला हुआ था, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी की किताब है। The book of Bihari literature, ये अभय के मानसून जिन्होंने लिखा है, मानसून बुक को लिखने वाले अभय के हैं और द बिहारी लिटरेचर भी इस साल उन्हीं ने लिखी है। Mundaka Upanishad the gateway of eternity, ये बुक को लिखा है डॉक्टर करण सिंह ने, द मुंडका उपनिषद, याद रखिएगा। देन उसके बाद से India's struggle for independence Gandhian era, India's struggle for independence Gandhian era, P Jothimani former जज है जो पी जोथिमणि के द्वारा लिखी गई किताब है, याद रखिएगा। Bipin the man behind the uniform, Bipin है ना, ये किताब को लिखा है रचना बिस्वात रजत ने, है ना, तो रचना जी के द्वारा लिखी गई किताब है, रचना बिस्वात रावत इज राइट आंसर, है ना, तो रच, रचना बिस्वात रावत के द्वारा लिखी गई किताब है the Bipin man behind the uniform, Rachna Rawat. Women and women Women and man in India 2022, तो women and men India in 2022 Rao Inderjit Singh के द्वारा लिखी गई किताब है। सेक्स इन द गंगा, है ना, श्री राजीव मल्होत्रा और विजय विश्वनाथन के द्वारा लिखी गई किताब है सेक्स इन गंगा। तो सेक्स इन गंगा बहुत इंपॉर्टेंट है। Matter of the heart education in India Anurag Behar ने इस किताब को लिखा हुआ है। देन उसका से छत्रपति शिवाजी महाराज श्रीमंत हमारे कोकाटे ने लिखा है। एंड देन प्यारे ये हमारे पी मुर्गन के द्वारा लिखी गई किताब है। तो दोस्तों ये थे हमारे इस रिसेंट के लिखी गई किताब है जो आपके स्क्रीन पर है, as good as my word, है ना, जो कि के एम चंद्रशेखर ने, Pagal Khana doctor Gyan Chaturvedi, book of Bihari literature Abhay K, Mundaka Upanishad doctor Karan Singh है, India's struggle for the independence ये पी ज्योतिमयी जो जज है फॉर्मर, बिपिन रचना रावत की किताब है। वुमेन एंड मेन इंडिया 2022 राव इंद्रजीत ने लिखी है। सेक्स इन द गंगा ये राजीव मल्होत्रा की किताब है। Matter of the heart Anurag Behar की है। छत्रपति शिवाजी महाराज श्रीमंत कोकाड़े की है। देन उसके बाद से हमारे प्यारे ये पी मुर्गन की किताब है। नेक्स्ट आ जाती है रिंग साइड। <coughs> शशि थरूर ने इस बुक को यहाँ पर हमारे टाइटल्ड किया है, जिसका नाम है रिंग साइड। तो यहाँ पे प्रसिद्ध लेखक और कांग्रेस के सांसद शशि शशि थरूर ने लोकमत मीडिया के संपादकीय जो बोर्ड अध्यक्ष है, जिनका नाम है डॉक्टर विजय दर्डा के द्वारा लिखी गई किताब है, जिसका नाम है हमारे रिंग साइड। ठीक है, तो ये काफी महत्वपूर्ण है। लेखक इनके कौन है? तो डॉक्टर विजय दर्डा, और इन्होंने ये रिंग साइड बुक को लिखा हुआ है और काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। और इस किताब को रिलीज किया है शशि थरूर ने, जो खुद भी एक लेखक है। तो शशि थरूर ने इस किताब को रिलीज किया, डॉक्टर विजय दर्डा ने इसको लिखा हुआ है, काफी महत्वपूर्ण है। अगला है यहाँ पे देखेंगे, इस किताब का नाम है NTR the political biography of Ramachandran Murthy हमारे कनबुदता। ये बुक अगर एनटीआर की बात करेंगे तो ये राममूर्ति कनुभटला के जीवन के ऊपर लिखी गई किताब है और इस किताब में जो हमारे सिनेमा और राजनीति जिस तरीके से लेकर के चले हैं रामचंद्र, उनकी ये कहानी को बताता है, है ना। तो ये काफी महत्वपूर्ण है और इस किताब को तेलुगु जो सिनेमा और राजनीति में जिस तरीके से उन्होंने मेंटेन किया उसके उसके ऊपर ये किताब है और काफी महत्वपूर्ण है ये एनटीआर की किताब। आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि इस किताब को हमारे लिखा किसने, तो पत्रकार, संपादक और लेखक रामचंद्र मूर्ति भटू कोंडू भटला के ऊपर लिखी गई किताब है, है ना। The golden years, Ruskin Bond के जीवन में बहुत सारी किताबें हैं और किस तरीके से उन्होंने अपनी जर्नी को जिया, उस लेखक की जर्नी को आप इस पढ़ पाएंगे रस्किन बॉन्ड की द गोल्डन ईयर्स में, है ना। तो गोल्डन ईयर्स ये रस्किन बॉन्ड की किताब है जिन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी और हम सभी को उन किताबों से ओतप्रोत किया है। तो उनके एटी नाइन्थ बर्थडे पर इस किताब को लॉन्च किया गया है, नाम है द गोल्डन ईयर्स।
नेक्स्ट आता है हमारे supreme court on the commercial abbreviations, ये किताब की बात करेंगे तो ये हमारे किताब डॉक्टर मनोज कुमार के द्वारा लिखी गई है। यहाँ पे जो हिस्टोरिकल जजमेंट है वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो ये किताब भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, 1988 से लेकर के 2022 तक के सारे हिस्टोरिकल जजमेंट हैं। विनोद मनोज कुमार जी के द्वारा लिखी गई किताब है। द्रौपदी मुर्मू वापस से बहुत इंपॉर्टेंट, द्रौपदी मुर्मू जो कि हमारे किताब कस्तूरी राय के द्वारा लिखी गई है। तो Kasturi Rai from tribal hinterlands to the Raisina hills, Rashtrapati Bhavan Raisina hills पर है। किस तरीके से ये ट्राइबल आबादी से निकल के राष्ट्रपति भवन में पहुंची, उसको देख करके ये किताब द्रौपदी द्रौपदी मुर्मू जी के ऊपर लिखी गई है, हमारे देश की जो प्रेसिडेंट है, और ये कस्तूरी राय के द्वारा लिखी गई किताब है, तो काफी महत्वपूर्ण आता है। वापस से अब हमारी ये कुछ किताबें हैं जो हम यहाँ पर देखेंगे। बासु चटर्जी, ये किताब अनुरुद्धा भट्टाचार्य, अनुरुद्धा भट्टाचार्य भट्टाचार्य ने लिखा हुआ है। देन उसके बाद से आता है हमारे फुलंगे, ये किताब हमारे लेखनाथ छेत्री ने लिखी है। Why can not elephant be red, why can not be elephant be red, Vani Tripathi Tiku की किताब है। War and womens doctor M A Hasan की किताब है, वॉर एंड वुमेन्स है ना, ये वापस से आ गया, डॉक्टर एम ए हासन की किताब है, है ना, तो ये वापस से रिपीट हो रहा है, आई होप सो ये दोनों। द ग्रेट बुक रॉबरी, ये पी वी राम और एस एस दोस्त की किताब है, है ना, पी वी पी राम और एस एस दोस्त की किताब है द ग्रेट बुक रॉबरी, तो वी पी राम और एस एस दोस्त की किताब है। सौराष्ट्र तमिल हमारा जो समागम प्रशस्ति है ये श्री सोमनाथ संस्कृत यूनिवर्सिटी के द्वारा ये पब्लिश की गई है। Collective spirit concrete action Shashi Shekhar Vempati, है ना, कलेक्टिव स्पिरिट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बुक को शशि शेखर वेमपति ने लिखा हुआ है। रिफ्लेक्शन बुक को अगर देखेंगे तो नारायण वेघुल ने लिखा हुआ है, और made in India Amitabh Kant की किताब है। Sachin at the rate fifty Boria Majumdar की है, और cyber encounter Ashok Kumar and OP Munchaha की किताब है। तो इस तरीके से ये हमारे इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो आपको याद रखनी है। फिर उसके बाद से आते हैं मेड इन इंडिया। तो मेड इन इंडिया वापस से एक बड़ी इंपॉर्टेंट बुक है जिसको हमारे नीति आयोग के पूर्व सीईओ, नीति आयोग के जो पूर्व सीईओ हैं उन्होंने लिखा है, नाम है अमिताभ कांत। तो ये नीति आयोग के हमारे भूतपूर्व फॉर्मर सीईओ हैं जिन्होंने इस किताब को लिखा है, अमिताभ कांत इनका नाम है। नेक्स्ट आ जाता है हमारे सौराष्ट्र हमारे मिल संघ प्रशस्ति, शायद आप लोग इसके बारे में अभी पढ़े थे। तो इसको हमारे सौराष्ट्र तमिल समागम के ऊपर ये कार्यक्रम था जिसमें सोमनाथ संस्कृत विद्यालय ने सौराष्ट्र तमिल समागम प्रशस्ति नाम की किताब को लिखा है। तो ये सौराष्ट्र तमिल समागम प्रशस्ति बुक किसके द्वारा लिखी गई है, याद रखिएगा सोमनाथ संस्कृत विश्वविद्यालय है।
क्रॉस कोर्ट ये किताब देखते हैं, तो क्रॉस कोर्ट ये हमारे बुक किसने लिखी है, तो ये बुक लिखी गई है रामेश, प्रसिद्ध टेनिस के खिलाड़ी जयदीप मुखर्जी ने रामेश कृष्णन और सोमदेव वर्मन जैसे प्रमुख टेनिस खिलाड़ियों की उपस्थिति में अपनी आत्मकथा लॉन्च की। तो किसने लिखी है? जयदीप मुखर्जी ने। तो जयदीप मुखर्जी ने इस किताब को लिखा है और ये टेनिस के खिलाड़ी थे। क्रॉस कोर्ट नाम से ही पता चल रहा है कि ये टेनिस की बुक होनी चाहिए, तो जयदीप मुखर्जी ने इस किताब को लिखा हुआ है। Sachin at the rate fifty, Sachin at the rate fifty creating a maestro, तो बोरिया मजूमदार की किताब है। यहाँ पे आप देखेंगे तो Sachin at the rate fifty, ये बोरिया मजूमदार ने महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर के 50वें जन्मदिन के अवसर पर यह किताब जिसका नाम है Sachin at the rate fifty celebrating a maestro, इस किताब को लिखा है। तो बोरिया मजूमदार एक हमारे क्रिकेट के कमेंटेटर रह चुके हैं जिन्होंने इस किताब को लिखा हुआ है। गांधी सियासत और सांप्रदायिकता, है ना, पीयूष बबेले की किताब है। ये जो बुक है ये गांधी, ये पीयूष बबेले ने किताब लिखी है, गांधी सियासत और सांप्रदायिकता। अगला यहाँ पे देखेंगे जस्ट इंस्पायर, ये अजय चौधरी की किताब है, my life as a comrade, K K Selja और मंजू सारा रंजन की किताब है। First Lithuanian traveller in India, Lithuanian embassy ने लिखा हुआ है। The golden years Ruskin Bond आप लोग ये देख चुके हैं। हमारे पार्टिनॉइड फ्रीडम, ये राम माधव की किताब है। देन उसका से रिंग साइड, अभी आपने देखा था रिंग साइड डॉक्टर विजय दात्रा की किताब है। एनटीआर रामचंद्र मूर्ति कोंडू भटला की किताब है, अभी आपने देखा था। अमृत काल की ओर, वापस से बड़ी इंपॉर्टेंट है, शैलेंद्र द्विवेदी एंड के के उपाध्याय, अमृत काल की ओर। A life spent four decade in a Indian foreign service, Satish Chandra जो एक हमारे आईएफएस अधिकारी थे उनके द्वारा इस किताब को लिखा गया है और नाम है हमारे क्या, तो ये है life well spent four decades in Indian foreign services. Indian finance minister, ये के के भट्टाचार्य के द्वारा लिखी गई किताब है। फाइनेंस मिनिस्टर की कहानी है 1947 से 77 तक की, जितने फाइनेंस मिनिस्टर है उनके ऊपर। और द्रौपदी मुर्मू, फिर से कस्तूरी रे की बड़ी इंपॉर्टेंट किताब है द्रौपदी मुर्मू। कोर्टिंग इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, कोर्टिंग इंडिया, ये हमारे यूके बेस्ड इंडियन है नंदिनी दास, उन्होंने इस किताब को लिखा हुआ है कोर्टिंग इंडिया, और ये काफी महत्वपूर्ण बुक भी है, है ना, क्योंकि ये बुक जो है ये नंदिनी दास ने लिखी और ये हमारे मुगल काल में जिस तरीके से अंग्रेज आए और उन्होंने अपने आप को स्थापित किया था उसके ऊपर ये किताब है कोर्टिंग इंडिया। चलिए आगे चलते, नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास India struggle in the independence Gandhian era. हमने अभी डिस्कस किया था ना India struggle for the independence Gandhian era, ये हमारे बुक को लिखा गया है वी सुब्रमण्यम, जो कि हमारे पूर्व न्यायाधीश हैं, जज हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने इस किताब को लिखा है। तो महात्मा गांधी की जो हमारे इंडिपेंडेंस में योगदान थे उसको लेकर के है किताब। अगला क्वेश्चन है As good as my word, ये किताब को लिखा है के एम चंद्रशेखर ने, as good as my word. अभी आपने देखा था as good as my word, ये किताब के एम चंद्रशेखर की है और इन्होंने ये एक हमारे क्या है यूपीए के शासनकाल में जिस तरीके से इन्होंने कार्य किया है सात से लेकर के ग्यारह तक, उनको इन्होंने लिखा हुआ है इस किताब में और बहुत बढ़िया तरीके से इस किताब को पब्लिश भी किया है, as good as my word. अब यहाँ पे जेपी नड्डा की किताब है Modi shaping the global order in flux. तो ये किताब जो है ये हमारे जेपी नड्डा ने लिखी है। हालांकि किताब अलग-अलग जो हमारे बीजेपी के नेता उसको फॉरवर्ड कर रहे थे, जैसे इनको फॉरवर्ड किया था एस जयशंकर ने, फिर इन्होंने लिखा, तो ये जेपी नड्डा की ने इसको फाइनलाइज किया और बुक का नाम है Modi shaping the global order. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने रिवीजन है जो अभी तक हमने पढ़ा था, उनमें कुछ किताबें हैं important. Through the broken glass, हमारे देश के इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं दसवें नंबर के टीएन सेशन, उनकी ये कहानी है through the broken glass, autobiography of TN Seshan. As the wheels turns, ये किताब है रंजीत प्रताप की, as a wheels turn. Memories never die, ये doctor Y S Ranjan, doctor A P J M Nazima और सिप्रिया श्रीवास, श्रीनिवासन है। कारगिल एक यात्री की जुबानी, आपने बुक देखा था वहां पे राइटर नहीं था, यहाँ पे श्री ऋषिराज, ये कारगिल एक यात्री की जुबानी, श्री ऋषिराज। मानसून, अभय के, heritage of tree of Goa's, ये हमारे गोवा के गवर्नर हैं जिन्होंने इस किताब को हमारे विमोचित किया है। तो हेरिटेज ट्री ऑफ गोवास, वो इंपॉर्टेंट ट्रीज चिन्हित किए डिपार्टमेंट ने और उसको यहाँ पे बुक में फरमाया। तो वी एस श्रीधरन पिल्लई ये हमारे गोवा के क्या है, गवर्नर हैं। लेट्स मूव फॉरवर्ड, वापस इंपॉर्टेंट डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी है ना, ये हमारे कौन है, ये हमारे आ, आ, बोल सकते हैं एनसीईआरटी के प्रमुख हैं डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी। तो लेट्स मूव फॉरवर्ड, तो ये एनसीईआरटी और हमारे किसके, यूनेस्को की मदद से इस किताब को लिखा गया है। तो ये हमारे एनसीईआरटी के प्रमुख है doctor Dinesh Prasad Saklani. E book people's G twenty, Apoorva Chandra ने इसका विमोचन किया है। ये किताब ई बुक है, जी ट्वेंटी की गतिविधियों को इसमें लिखा गया है। चाचा चौधरी और चुनावी दंगल, इलेक्शन कमीशन ने इसको विमोचन किया है। नेशन कॉलिंग, ये आईएएस ऑफिसर है सोनल गोयल, उनके ऊपर है नेशनल कॉलिंग, नेशन कॉलिंग के। Introduction of the corporate finance edition, ये हमारे स्टेफन रोस एंड हमारे ब्रेडफोर्ड जॉर्डन की किताब है। तो ये सबसे लेटेस्ट और सबसे इंपॉर्टेंट है जिनको मैंने लास्ट में लिखा हुआ है। याद रखिए बहुत सारे क्वेश्चन यहां से बनेंगे, रिवीजन करना पड़ेगा आपको। इन सारी क्लासेस की अगर पीडीएफ चाहिए, इन सारी क्लासेस का अगर आप चाहते हैं कि हम एक बार बैठ के अच्छे से रिवीजन करें ये अट्ठारह बीस से ज़्यादा जो किताबें हैं, हमारे पूरे इंपॉर्टेंट किताबें में यहाँ पे है। एक बार आप बैठ करके इनको देखेंगे तो याद जरूर हो जाएगी। आप जुड़ सकते हैं हमारे इस कूपन कोड से हमारे इन फाउंडेशन बैचेस में। जैसे उड़ीसा पीसीएस का आपका फॉर्म आया तो आप बेसिक से लेकर के एडवांस तक के लाइव क्लासेस देखिए। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे मॉक टेस्ट और आप यहाँ पर देख दे सकते हैं हमारे क्लासेस से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो भी आपको मिलेंगे इन फाउंडेशन बैचेस में। तो काफी इंपॉर्टेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट आपको मिलने वाला है यहाँ पे डिस्काउंट इस न्यू ईयर के मौके पर। तो आपको क्या करना है, studyiq के वेब प्लेटफॉर्म पे जाना है और वहां पे यहाँ पे हमारे जो फाउंडेशन बैचेस हैं स्टेट पीसीएस के, उसको आप देख सकते हैं स्टेट पीसीएस वाले सेगमेंट में जाके। जैसे कि मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है यूपी पीसीएस के साथ साथ बिहार पीसीएस और हमारे मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर सारे पीसीएस हैं। और हमने यहाँ पर पिक करना है कौन सा, उड़ीसा पीसीएस को हमने यहाँ पे पिक करना है क्योंकि यहाँ पे इसका नोटिफिकेशन आया है। आप हरियाणा पीसीएस भी पिक कर सकते हैं, जिस भी स्टेट का आप तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम उड़ीसा पीसीएस को पिक करते हैं। यहाँ पे पिक करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे बाय now में क्लिक करने से पहले इसको देख सकते हैं कि क्या-क्या चीजें आपको यहाँ पे मिल रही हैं, है ना। और फिर अगर आप चाहे तो डेमो वीडियोस भी देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे डेमोज वीडियोस हैं जो यहाँ पर जा करके आप देख सकते हैं, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट इस दो तारीख तक, क्योंकि ये बैच पांच तारीख से शुरू हो रहा है, लेकिन दो तारीख तक आपको डिस्काउंट मिल रहा है। ये डिस्काउंट में आप अपने कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं जो हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं। एड प्रोमोज में जाइए, यहाँ पे पीसी लाइव कूपन कोड को डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ, मैंने इसको नीचे किया, नीचे करने के बाद जैसे ही यहाँ पे हम इसको लिखते हैं पीसी, और जैसे यहाँ पे हमने पीसी लाइव लिखेंगे ये क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा। अप्लाई होने के बाद ये सीधे बारह हजार नौ सौ निन्यानवे में आपको दिखाई देगा। तो एनरोल करिए, ठीक है। तो ये आपकी जो क्लास है वो होगी पांच तारीख से, तो यहाँ पे एनरोल हो जाइए, पढ़ाई करिए और साथ ही साथ यहाँ पे पीडीएफ, वीडियोस, एमसीक्यू सब कुछ आपको मिलने वाला है।